जैसा कि पिछली वीडियो में हमने एडिट मेनू कवर किया था, आज हम फॉर्मेट देखते हैं। तो सबसे पहले हम फॉर्मेट मेनू में जाएंगे और इस मेनू में हम फॉन्ट का यूज देखते हैं। सबसे पहले फॉर्मेट मेनू में फॉन्ट पर क्लिक करेंगे और ये एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा फॉन्ट का। यहाँ पर आपको मिलेगा फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल और साइज। Notepad में आप इस विशेष बात का ध्यान रखें कि आप अगर किसी पर्टिकुलर text को सेलेक्ट करते हैं, ऐसा सेलेक्ट करके अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि केवल हम दो तीन लाइनों को चेंज करें और सभी text को नहीं, तो ऐसा Notepad में बिल्कुल भी नहीं होता। एडिट फॉर्मेट मेनू में जाते हैं, फॉन्ट में हम कुछ करके देखते हैं पहले। अब यहाँ से देखेंगे जैसे लिखा है टाइम न्यू रोमन्स, अगर हम यहाँ से इसकी फॉन्ट स्टाइल को थोड़ा चेंज करें, लाइक है जैसे अल्गेरियन हम यहाँ से करते हैं और क्लिक करते ही यहाँ देखेंगे आप बोल्ड लिखा हुआ है और जिसकी साइज़ 22 है। और अगर हम इसे इंक्रीज करना चाहें, बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं और कम करना चाहें तो कर, कर सकते हैं। वैसे तो मिनिमम इसकी साइज़ 8 और मैक्सिमम 72 होती है, तो हम इनमें से आप कुछ भी कर सकते हो 8 से 72 के बीच में। हालांकि आप टाइप करके और भी इसे बढ़ा सकते हो, बट आपके वर्ड के या पेज के लिए कंफर्टेबल नहीं होता। तो ये ठीक है कि हम इसको 20 या मान लीजिए 14 कर लेते हैं। और जैसे ओके पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि सिलेक्शन कुछ वर्ड हुआ था लेकिन इसमें पूरे वर्ड पर इफेक्ट हुआ है। तो Notepad में किसी पर्टिकुलर text को सेलेक्ट करके फॉन्ट इफेक्ट डालना कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ से हम क्या क्या कर सकते हैं, जैसे फॉन्ट मेनू का चुनाव करेंगे और विदाउट सिलेक्शन, कोई ज़रूरी नहीं कि आप किसी वर्ड को सेलेक्ट करें। और यहाँ देखेंगे जो भी बहुत सारी फॉन्ट स्टाइल होती हैं, जो भी आपको पसंद हो आप इसमें से कोई एक चॉइस कर सकते हैं। जैसे हमें टाइम न्यू रोमन करना है तो हमने टाइम जैसे टाइप किया टाइम और इस तरीके से टाइम न्यू रोमन सर्च होकर आ गया। हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप बेसिकली इसका सिंपल यहाँ भी देख सकते हैं एकदम टाइम सिंपल तरीके से। तो यहाँ लिखा है बोल्ड, तो ये वर्ड बोल्ड है। अगर रेगुलर करेंगे तो देखेंगे सिंपल तरीके से ये बोल्ड है। इटैलिक में हमारे करेक्टर्स थोड़े से तिरछे हो जाते हैं, जैसे ये देखेंगे आप पहले की अपेक्षा इन करेक्टरों पर थोड़ा ध्यान देंगे तो रेगुलर में एकदम सीधे हैं, तो इटैलिक में हल्का सा तिरछा हो गया। बोल्ड से हैवियर फॉन्ट यानी ये थोड़े मोटे हो जाते हैं और सीधे। अगर हमें तिरछे और मोटे दोनों चाहिए होते हैं तो ऐसे सिचुएशन में बोल्ड इटैलिक पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से साइज हम इंक्रीज कर सकते हैं जितना भी चाहें। तो जैसे आप देख रहे हैं ये काफ़ी बोल्ड हैं और मोटे-मोटे दिखाई दे रहे हैं, तो हमें रेगुलर करना है सिंपल सा और इसकी 18 साइज रखनी है। हाँ, कुछ लोगों का मानना होता है सर जैसे अगर हमें 14, 16, अगर हमें 15 रखना हुआ तो आप सिंपल तरीके से यहाँ से टाइप कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए, 13, 15 या फिर 17। तो हमें जैसे मान लीजिए अभी 15 आपको करके दिखाते हैं, यहाँ 15 टाइप कर दिए और यहाँ से ओके कर देंगे तो इसकी साइज 15 में है।
इस तरीके से हम देखते हैं कि फॉर्मेट में फॉन्ट से हम आसानी से फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ से फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल और साइज। नेक्स्ट चीज़ें फॉर्मेट में अब देखते हैं वर्ड रैप। इसे दोस्तों अब इसलिए बताया जा रहा है, जैसे व्यू में हम कवर करेंगे जूम और स्टेटस बार, साथ के साथ एडिट मेनू में गो टू। अभी आप देखेंगे कि एडिट मेनू में गो टू काम नहीं कर रहा है और व्यू मेनू में यहाँ पर स्टेटस बार वर्क कर रहा है। तो जैसे हम यहाँ से इसे एक्टिव किए हैं तो आप देखेंगे नीचे स्टेटस बार का मुख्य काम होता है लाइन नंबर और कॉलम नंबर दिखाना। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि ये लाइन नंबर स्टेटस बार में दिखा रहा है। जैसे जैसे हम डीएक्टिवेट करेंगे तो देखेंगे ये गायब हो गया और व्यू मेनू में जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखेंगे आपका स्टेटस बार शो हो रहा है। इसमें एक ऑप्शन है जूम का, जिस पर आप क्लिक करके जूम इन या जूम आउट आप कर सकते हैं। जैसे जूम इन करना हुआ तो कंट्रोल प्लस से पेज को हम जूम इन कर सकते हैं इस तरीके से, और जूम आउट के लिए कंट्रोल के साथ माइनस का यूज कर सकते हैं। हालांकि ये विंडो टेन में ही वर्क होता है, विंडो सेवन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो व्यू मेनू में आपने जूम देखा और स्टेटस बार। स्टेटस बार पर अगर हम थोड़ा ध्यान दें, जैसे अभी फॉर्मेट मेनू में वर्ड रैप एक्टिव है और जैसे अगर हम यहाँ एक बार क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये निशान जो चेक मार्क लगा था वो गायब हो गया, डीएक्टिवेट हो गया। तो ऐसी सिचुएशन में आप देख रहे हैं कि आपके स्क्रीन में कुछ बदलाव हुए हैं, जैसे कि ये लाइनें बहुत आगे तक, अगर देखेंगे नीचे हमारे पास एक हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार आ गया, अभी तक ये नहीं था। अगर आपको देखना है तो आप फॉर्मेट मेनू में जैसे फॉर्मेट में वर्ड रैप पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे ये गायब हो गया और हमारे वर्ड आ गए। इससे होता क्या है, जैसे हम एक लाइन पूरा करते हैं और इसके आगे अगर हम कुछ भी वर्ड टाइप करेंगे देखेंगे निचले लाइन से टाइप होता है। लाइक एज अगर देखना चाहें, जैसे हम यहाँ से कुछ वर्ड को डिलीट कर देते हैं, यहाँ से मिटा दिए यहाँ। अब अगर हम जहाँ से यहाँ कंप्यूटर शब्द टाइप करते हैं तो आप देखेंगे ये नीचे आ गया स्वतः बिना एंटर किए। और अगर आप जैसे इसे डीएक्टिवेट कर देंगे वर्ड रैप को तो आप देखेंगे ये आपके पास हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार आ गया और काफ़ी आगे तक ये लिख रहा है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि इस लाइन में जैसे देख रहे हैं कि लाइन नंबर सिक्स और कॉलम नंबर दो सौ चौरासी मतलब टू हंड्रेड एटी फोर, यहाँ पर आप ऐसे करेक्टर को लिखते जाइए, जैसे लिख रहे हैं कि कंप्यूटर, तो आप देख रहे हैं कि इसमें जुड़ रहा है वर्ड। और ऐसे हम कितने करेक्टर्स को लिख सकते हैं। तो थोड़ा फास्ट अगर हम करना चाहें तो किसी आप लाइन को पार्टिकुलर कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद हम देखते हैं कि इसमें कितने करेक्टर आते हैं। तो वैसे आपको बता दें कि इसमें अधिकतम एक हज़ार चौबीस, वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर करेक्टर आते हैं। तो ऐसे हम जैसे पुश करते जाएंगे, कंट्रोल वी कंट्रोल वी, तो आप देख रहे हैं 853 हो गया। फिर इस तरीके से अभी थोड़ा ज़्यादा हो गया तो बैक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास कुछ करेक्टर्स और मिटा दें तो देखते हैं, जैसे अभी 1017, अगर हम ऐसे किसी वर्ड को पुश करें 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, तो अभी आप देख रहे हैं इसमें 24। और जैसे हम पुश करेंगे यम, सपोज करिए के के बाद यम पुश करते हैं, तो ये देखेंगे कि यम को अपने साथ यहाँ पर आप कितना दिखा रहा है 25, लेकिन इसमें करेक्टर हैं 24। और जैसे हम के को पुश करेंगे तो आप देखेंगे के को साथ में लेकर नीचे वाली लाइन में आ गया। यहाँ आप देख रहे हैं लिखा है के एक वर्ड, लेकिन आप अगर ध्यान से नीचे की लाइन में देखेंगे तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है कि लाइन नंबर सेवन में लिखा है जे या के एक करेक्टर और बता रहा है दो। तो इस तरीके से आप देखेंगे कर्सर अपनी पोजीशन को भी काउंट किए रहता है। अब आप देख रहे हैं कि मिटा दिए तो कुछ भी नहीं है, तब फिर भी आपको एक बता रहा है। देखिए आप पूरा डिलीट करके भी चेक करिए। देखिए लाइन नंबर वन और कॉलम नंबर वन, अगर हम यहाँ एक करेक्टर लिखेंगे सी तो दिखा रहा है दो, जबकि करेक्टर कितने हैं एक। तो ऐसे ही एक लाइन में Notepad में अधिकतम हम एक हज़ार चौबीस यानी वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर करेक्टर को राइट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने देखा इस तरीके से इसमें वर्ड रैप में कितने करेक्टर्स होते हैं, और ये डीएक्टिव होने पर ये लाइन स्वतः चेंज नहीं करता, यानी हमें इंटर करना होता है। पूरे करेक्टर्स को वापस ला लेते हैं। अब देखते हैं एडिट मेनू में एक कमांड है गो टू। अब देखेंगे ये वर्क होने लगा। जब आप फॉर्मेट में वर्ड रैप डीएक्टिव होगा तो एडिट मेनू में गो टू वर्क करेगा, और इसका काम होता है सिंपल तरीके से लाइन गो टू करना, यानी जिस लाइन पर हमें पहुंचना होता है वहां से एडिट में जाएंगे, गो टू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है लाइन नंबर। अगर हम यहाँ अभी टोटल हमारे पास इलेवन लाइन है, अगर हम यहाँ टाइप करते हैं कि फाइव, तो फाइव क्लिक करके जैसे हम गो टू पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारा कर्सर पाँचवीं लाइन पर आ गया। एक, दो, तीन, चार और पाँच। जिस लाइन का आप गैपिंग कर देंगे, एंटर कर देंगे, उसको भी ये काउंट करके रखता है। तो इस तरीके से एडिट मेन्यू भी समाप्त होता है। एडिट मेन्यू में आपका गो टू कवर हो गया, फॉर्मेट में वर्ड रैप फॉन्ट हो गया, और भी में आपको जूम स्टेटस बार हेल्प बताता है कि इसमें like as about notepad send feedback मांग रहा है, तो इसका बहुत आपके वर्किंग वे से कोई मतलब नहीं होता। तो आपने देखा कि Notepad इस तरीके से सारे कमांड वर्क करते हैं। जो भी आपको डाउट हो कमेंट कर सकते हैं। Thank you.